गाजर का सीज़न जाने वाला है तो मैंने सोचा क्यों ना गाजर की ऐसी रेसिपी लेकर आएँ कि जाते जाते इसका स्वाद आपके मुंह में साल भर बना रहे। तो बिना देर के और बिना झंझट के
तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं अपनी रेसिपी।
तो फ्रेंड्स आज हम बनाने वाले Carrot Snow Delight, जिसके लिए मैंने 400 ग्राम गाजर लिया है मीडियम साइज़ के। अच्छे से इसको छील लेंगे, वॉश करके ऊपर और नीचे का पार्ट कट कर लेंगे और इसको रफली कट करेंगे, ऊपर और नीचे का पार्ट फेंक देंगे। आप देख सकते हैं बहुत ईजी तरीके से कट कट जा रहा है, कोई डिज़ाइन वगैरह बना के नहीं कट करना है, एकदम जस्ट नॉर्मल कट कर लीजिएगा। ये देखिए कट करने के बाद आप वॉश मत करिएगा क्योंकि सारे न्यूट्रिशन वॉश करने के बाद निकल जाते हैं। तो मैंने कढ़ाई रखा हुआ, आप चाहे पैन ले लीजिए कुछ भी, उसमें सारी जो मैंने गाजर को कट किया है उसको डालेंगे और उसके बाद जिस भी कटोरी या कप से मेज़र करेंगे उसी कटोरी कप से सारी चीज़ों को मेज़र करिएगा। आगे स्टेप में बताऊंगी। तो मैंने इस कप से दो कप मैंने पानी का यूज़ किया हुआ है। इसको मीडियम फ्लेम पर अच्छे से उबलने देंगे ताकि हमको इसको पकने देना। आप चाहे तो कुकर का भी प्रयोग कर सकते हो, एक विसिल लगा सकते हो। तो मैंने क्यों मैंने सोचा किस दस बर्तन को जूठा करना तो इसी कढ़ाई में आगे स्टेप और भी करना है तो इसी में पका लेती हूँ। तो फटाफट से इसको सेवेंटी टू एट्टी परसेंट ही पकाना है। तो आप देख सकते हो पानी थोड़ा कम हो गया है, ऑलमोस्ट ये पक चुका है। आप देख सकते हो बहुत ईजी तरीके से टूट भी रहा है। तो इस टाइम गैस फ्लेम को ऑफ करेंगे। आप चाहे तो स्टेनर से भी इसका पानी छान सकते हो या तो इस प्रकार छन्नी से प्लेट में या बाउल में निकाल सकते हो। तो देखिए आधा कप के लगभग पानी बचा हुआ है, तो ज़्यादा पानी का प्रयोग करना भी नहीं है। और ये पानी को फेंकिए, मैंने नेक्स्ट स्टेप में आपको बताने वाली हूँ। तो इसको अभी तुरंत गरम गरम जस्ट मत करिएगा, फिफ्टी परसेंट गर्म होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट ठंडा होना चाहिए। तो एक प्यूरी बनाएंगे। प्यूरी बनाते समय पानी का प्रयोग मत करिएगा, अच्छे से प्यूरी बन जाती है। स्टेनर की सहायता से इसको छान लेंगे। ये स्टेप करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि थोड़े कभी-कभी मोटे पार्ट रहते हैं, जैसे आप देख सकते हैं मेरे में थोड़े मोड़े से निकले हैं। तो जब मोटे पार्ट रहेंगे तो आपको स्मूथ और चिकनी Carrot Snow Delight नहीं मिल पाएगी। तो उसी पानी में मैंने तीन चम्मच मैंने डाला है कॉर्नफ्लोर। बहुत ईजी तरीके से मिक्स हो जाएगा। आपको थोड़ा पानी अगर कम पड़ता है तो और ऐड कर लीजिएगा, अदरवाइज़ आप उसी पानी में काम चला लीजिए। तो मेरा थोड़ा पानी कम ही था तो मैंने थोड़ा सा हाफ कप के लगभग और पानी ऐड किया हुआ है। इसको स्लरी बना के साइड में रख देंगे और कढ़ाई लेंगे। अभी गैस फ्लेम को मैंने ऑन नहीं किया, नीचे ही प्लेटफॉर्म पे ही इसी प्यूरी को इसमें डालेंगे। कढ़ाई में मैंने कढ़ाई को वॉश नहीं किया हुआ, तो इसी प्रकार से आप देखें दाग लगा हुआ है। तो कोई ज़रूरत नहीं थी वॉश करने क्योंकि हमने गाजर ही उबाला था। तो इसी कप से आप देख सकते हैं सेम कप मैंने लिया था, हाफ कप मैंने sugar powder यूज़ किया। आप चाहें तो चीनी का भी प्रयोग कर सकते हो हाफ कप। तो आप देख सकते हैं तो हमने जो कॉर्न कॉर्नफ्लोर की स्लरी बनाई थी उसको डाल के मिक्स कर लेंगे नीचे प्लेटफॉर्म पर। उसके बाद गैस फ्लेम को ऑन करेंगे। फ्लेम जब तक थोड़ा गर्म होगा तब तक हम गिलास को ग्रीस कर लेते हैं। आप चाहें तो कटोरी का भी प्रयोग कर सकते हैं जिसमें भी आपको इसको जमाना है। आप ट्रे में भी जमा सकते हो, एज अ बर्फ़ी जैसा भी कट कर सकते हो। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से गर्म होकर अब गाढ़ा होने लगा है। फ्लेम को मैंने मीडियम कर दिया है और अच्छे से कंटिन्यूस भूनना है, क्योंकि जब एक बार कढ़ाई गर्म हो जाएगी तो आपको उस टाइम कहीं छोड़ के नहीं जाना, अदरवाइज़ क्योंकि कॉर्नफ्लोर पड़ा होता है तो ये जल्दी गाढ़ा होने लगता है। तो मैंने थोड़ा सा एक चम्मच देसी घी डाल दिया है, इससे क्या है टेक्सचर और टेस्ट बहुत अच्छा आता है। फिर मैंने फ्लेवर के लिए मिक्स फ्रूट फ्लेवर यूज़ इस्तेमाल किया। आप चाहे तो इलायची पाउडर का प्रयोग कर सकते हो, मैं इलायची का अपना फ्लेवर होता है तो इसमें ये टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा, तो मैंने मिक्स फ्रूट का प्रयोग किया है। तो इसमें आप एक बार ज़रूर ये रेसिपी ज़रूर बनाइएगा और बच्चों को ना पसंद आए तो मेरी वीडियो को आप डिसलाइक करके भी जा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो मैंने दो गिलास ग्रीस किया चूँकि मेरे एक ही गिलास में सारा भर गया है तो आधा घंटे के लिए मैंने इसको फ्रिज में रख दिया था। आप चाहे तो रूम टेम्परेचर पे दो से तीन घंटे छोड़ सकते हो या तो ओवरनाइट के लिए भी छोड़ दोगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो ऐसे थोड़ा सा हाथों से, ये फिंगर से थोड़ा साइड साइड में करेंगे ना तो अच्छे से ईजी तरीके से निकल आता है, क्योंकि हमने देसी घी निकाला था। आप देखिए कहीं भी अंदर का कुछ पार्ट नहीं बचा हुआ, कितना अच्छा सा, कितना गोलू मोलू सा लग रहा है एकदम। मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है, जैसे मैं इसे खेलूँ ही, काफ़ी जेली जेली सा है कि देखिए कितना ऐसे। तो आप देख सकते हैं इसको हम नाइफ़ की सहायता से किसके छोटे छोटे पीस कट कर लेंगे। देखिए कितना ईजी तरीके से कट जा रहा है, आपको काटने में भी बहुत मज़ा आएगा क्योंकि बहुत जेली सा लगता है और इतनी अच्छी मिठाई है। मिक्स फ्रूट वाला फ्लेवर डालेंगे ना फ्रेंड्स तो बिल्कुल मार्केट जैसा जेली मिठाई जो मिलती है, ये जेली जो आती है शुगर कोटेड रहती है, वैसे ही लगेगी आपकी। आप बच्चे एक बार खाएंगे तो आपसे बार बार ज़रूर बनवाएंगे। तो आप चाहें तो ये ऑरेंज वाले कैरेट आते हैं विदाउट सीजन वाले, उससे भी बना सकते हो। तो मगर लाल वाले से टेस्ट बहुत अच्छा आता है, तो उसी प्रकार से आप बनाइएगा और मुझे कमेंट करके बताइए कि, कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। तो थोड़ा सा हम स्नो डिलाइट बनाने वाले हैं, तो स्नो जैसा लुक देने के लिए हम इसमें डालेंगे desicated coconut powder, इसे कोट कर देंगे ताकि ये हमारा जो कैरेट है ना बिल्कुल स्नो हो जाए, तो इसलिए इसका नाम हो गया Carrot Snow Delight. तो आप देख सकते हो, तो मैंने अच्छे से ट्रे में इसको डेकोरेट कर दिया है पिस्ता से, कोई भी ड्राई फ्रूट्स आप कर सकते हो। तो ये देखिए मैंने ऐसे लाइन भी लगा लिया, आप जैसे भी इसको डेकोरेट करना चाहे कर सकते हो। मैं आपको कट करके भी दिखा दूँ। फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है, अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मैं ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए लाती रहती हूँ। मैं आपको कट कर भी दिखा रही हूँ कितनी अच्छे से कट गया ये।